बात करते हैं इस वक्त की सबसे बढ़ी खवर की जो करतार पूर साहेब पर पाकिस्तान की नई साजिश को जागर कर रही है पाकिस्तान ने करतार पूर साहीब पर तीन वीडियोस जारी किये हैं उसी की जलक यहाँ पर देखने को मिल रही है दो तस्वीर आपके सामने एक तरह भिंडरावाले का जिक्र है करतारपुर के वीडियो में वहीं दूसरी तरह अमरिस्टर में जो पोस्टर लगे हैं वहाँ पर नवजो सिंग सिद्दू और इमरान खान हीरो के तौर पर दिखा हिंदुस्तान के करोडो सिखो की आस्ता पर कबजा कर बैठा पाकिस्तान कोरिडुर खोलने को तैयार हो गया लेकिन सिखो की आस्ता का खयाल नहीं रख पाया पाकिस्तान की सरकार कर्तारपुर में शांदार तयारियों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर डाल रही है पाकिस्तान की ओर से बेमिसाल इंतिजाम का तावा कर रही है पाकिस्तान की इस दावे पर फरोसा करके हजार उश्रा धालू नंकाला साहे में दर्शन करने भी पहुँच रहे हैं लेकिन भारत की ओर से अभी रास्ता नहीं खुला है भारत की ओर से जो रास्ता पाकिस्तान के कर्तारपुर की ओर जा रहा है उसमें पाकिस्तान के अंदर खुसते ही, पहले मुकाम पर जो इमारत बनाई गई है, वो पाकिस्तानी रंग में रंगी है, बाहर विशाल पाकिस्तानी जंडा और इमारत की छट पर पाकिस्तानी जंडे का रंग है यहाँ से बसों के जरीए श्रद धालवों को ननकाना साहिब तक ले जाने की योजना है लेकिन इस पूरे रास्ते में कहीं भी गुर्णानक देव के 550 वे प्रकाश वर्ष के उत्सप जैसी तैयारिया नहीं दिखती है एक तरफ दुनिया के किसी भी हिस्से में किसी बड़े उत्सप के मौके पर गुर्द्वारों के अंदर से लेकर बाहर तक सजावट होती है निशान साहिब वाले के सरिया पता का फेराते हैं लेकिन करतारपुर में ऐसा मुश्किल से भी नजर नहीं आ रहा वैसे पाकिस्तान के तैयारियों का असली पता तो 9 नवंबर को चलेगा जब भारत की ओर से कोरिडोर का उधगाटन होगा और भारती है शद्धालू दर्शन करने पहुचेंगे लेकिन अभी तक की सूरत में करतारपुर में विशाल पाकिस्तानी जंडा तो दिखता है लेकिन निशान साहिब नहीं दिखता टीम न्यूज नेशन